वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स शुक्रिया वाइस चेर्णमें साब कोई भाशन की शकल में नहीं है एक शोक संतक्त गनतंत्र के एक अधना नागरीक समझे या एक जन प्रतिविदी समझे उसकी योड़ से कुछ बातें कहीं जा रही है और सबसे पहले माफी नामा उन तमाम लोगों को जिनकी मौत को भी हम एक नॉलेज नहीं कर रहे हैं जो हम जान ही नहीं है क्यों मारेगा तो ये माफी नामा सर सर्क मेरा नहीं है मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ कि मई के महिने में मैंने छे आर्टिकल लिखे संसर चल नहीं रही थी कहा अपनी शिकायत ले जाते किस से कहते मुझे भाजपा के मित्रों ने कई साथियों ने कॉल किया बधाई दी मैं उनका भी एतराम करता हूँ और कहता हूँ कि ये भारवसा इस सदन का है कि हम सब को एक साजा माफी नामा उन लोगों के नाम भेजना चाहिए जिनकी लाश गंगा में तैर रही थी किसे ने कह दिया ये किसे ने कह दिया वो सब दूसरी चीज मैंने कई कल सेक्रेटी जेनरल साथ से भात करने की कोशिश की बांकी जग़ दी किसी दो सत्र के बीच में सब पाचास लोगों की अबिच्वरी आज तक कभी नहीं हुई संसबी ए इतिहास में राजीब सात्व की उमर थी जाने की इस दुनिया से रहुनात महापात्रा जब मिलते थे गले लगाते थे बोलते थे जह जगनात अचानक रुबो दही है ये पीरा व्यक्तिगत है आकड़ा मैं नहीं कहना चाहता हूँ मेरा आकड़ा तुम्हारा आकड़ा अपनी पीरा में आकड़ा ढूड़िये एक व्यक्तिगती नहीं है इस देश में इस सदन में सदन के बाहर उस सदन में जो ये कहे कि उसने किसी जानने वाले को ना कोया हूँ सर पीरा आप कह सकता हूँ आकड़ीजन के लिए लोग फून करते थे हम अरे इंज नहीं कर पाते थे लोग समझते हैं सांसा या अकड़ीजन पीचा देगा सो फौन में पूरे दीन में शाम को बैटके देखते थे सकसेस रेट दो सकसेस रेट तीन हमको कौन सा आकड़ा कोई बताएगा साब हमको किसी आकड़े की बात नहीं करनी है हमें देखना है कि जो लोग गए वो जिन्दा दस्तावेच छोड़के गए हैं हमारे फेलियर का मैं आपकी बात नहीं कर रहा अशाब आपके येगा सतर साल में कुछ नहीं हुआ मैं उसमें जाना ही नहीं चाहता ये कलेकिव फेलियर है साहितालिस से लेके अपकत की सारी जन्धारों का क्या बना दिया हमने मुझे पता नहीं था कि अस्पताल और अक्सीजन का क्या रिस्ता होता है सर इमानदार इसे कहता हूँ मैं मेडिकल बैगराउंड से नहीं आता हूँ सिब्वा से लोगों को दिखता था आक्सीजन आक्सीजन रेमेडिस वेड मैं तो रभाईयों के नाम तक शुरू में सर फनन्सियेशन चेकिए कि कैसे उचारन करूंगा ये हालत और तब हम आक्रों की बात कर रहे हैं तब हम ये बात कर रहे हैं थैंक यू फलाना साहब चिलाना साहब सर में यहां से निकलता हूँ बड़ बहुत बड़ा बिग्यापन लगा हुआ है मुफ्त बैक्सिन मुफ्त राशन मुफ्त इलाज सर एक मिनट मैं मैंने किसी प्लीज मैं किसी दल की और से आज नहीं बोल रहा हूँ मैं दावे के साथ कहता हूँ मैं लाखों लोगों की और से बोल रहा हूँ जो यहां बोलना चाहते हैं अब मेरी बात सुगी आज शिकायत नहीं कर रहा हूँ आप से यह वेलफेर स्टेट है ना एक सागुन की टिकी अगर कोई गरीब गाउं में खरीद रहा है न सर तो आडानी अंबानी के बरावर का करदाता है आप उसको कह रहे हों मुफ्त मुफ्त वैक्षिन मुफ्त इलाज मुफ्त राशन नहीं साब कुछ मुफ्त नहीं है उसका स्टेक है इस वेलफेर स्टेट का कमिट्मेंट है उसको आप डिनाइगरेट मत करिए डेमॉनाइज मत करिए उसे बाना मत बनाईए ये आगरा है मेरा सर मैं इसे पहले की कुछ और बाते कहूँ मेरे पास सभी वक्त है सर इस कोरोना को मैं भी मानता हूँ मेरे पुर्व के बता कुछ कह रहे थे ये चैलेंज है हमारे लिए सर बहुत बड़ी बड़ी बात है नएने कानून की हो रही है राइट टू हेल्थ की बात को नहीं करते है हम लोग राइट टू हेल्थ स्वास्त काधिकार उसमें कोई किन्तू परंतू लेकिन परंच नहीं सीधे तोर पे स्वास्त काधिकार कॉंस्टिचिशनली गारेंटीज राइट टू लाइफ के साथ लिंक करिए किसी अस्पताल की मजाल नहीं होगी कि वो उस खिलवार कर पाए उस राइट टू लाइफ का करना नहीं चाहता है राइट टू वोक उस पर काम करिए पॉपिलेशन को लेकर कि बहुत बाते हो रही है साथ डिमोग्राफिक और डिमोग्राफर्स को छोड़ दीजिए बरह संस लिस्ट भी ज्यान है लेकिन ये हम कर सकते हैं इस सदन और उस सदन में राइट टू लाइफ राइट टू वोक पर ले इसलेशन लाइए ताकि कोई आपदा आए अभी तो हमारे लीडर अफ हाउस नहीं नहीं बने है उनसे मैं कहता जब वो रेल मंत्री थे हास्पिटालिस सेक्टर के लोगों को निकाल दिया गया इसी कोरोना काल में मैंने लगातार आवाज उठाई कोई सुनने वाला नहीं है सर कोई नहीं सुन रहा अगर आप सांसब की नहीं सुन रहे हैं तो जो छोटे अधना संविधा वाले नोकरी से लिकाले गए उसकी कौन सुने गासर एक और हद्भू चीज हुई सी कोरोना के दौरान मालनी उपसा भापती महोद है जब हाकार मचा हुआ था हास्पिटल के लिए आईसियू बेड्स के लिए दौाईयों के लिए यह हाकार जब मचा हुआ था उस तोर में सर कई चीजें हुई जिसमें से एक जो महत्वन चीज मैं जिसका जिकर करूँगा उस हाकार में सरकारे मैं सिर्फ केंद्र को नहीं कह रहा हूँ कई राजे सरकारे भी नदारत वो देर माईना कैसे बिताया है इस मुलक ने हमारे सदन के कोई लोग बड़े मुश्किल से बच के आए हमें नाम नहीं लूँगा पूरे देश ने वो वक्त कैसे बिताया है नाइट मेयर की तरह लगता है सरक डरावना लगता है एक मेरा स्टूड़न्ट पढ़ाए हो वस्ताय तिस साल का हॉस्पिटल का बेट जब तक मैंने अरेंज किया वो दुनिया छोड़के जा चुका थो मैं इसलिए बार बार इसको किये इसलिए ये कह रहा हूँ कि इसमें व्यक्तिगत पिला को दूंगी है तब हम इसका निदान भून पाएंगे मेरी नाओ तुम्हारी नाओ मेरा काल तुम्हारा काल ये तो बहुत कुछ हुआ इस भाकाल से आपको कुछ हासिल नहीं होगा सर बस एक मिनट और लूँगा जो मैं कहना चाह रहा था सर एक खत मैंने मिर्तातमाओं के नाम लिखा था कुछ कर नहीं पा रहा था बेबसी में एक खत लिखा जो लोग इस दुनिया से चले गए उसमें कुछ मैंने सलाह दीखी सरसरकार से और ये जो उस बीच में कहा गया कि सरकारें फेलने कि सिस्टम फेल कर गया अरे साथ ये सिस्टम क्या है बच्पन से सुनते थे कि सिस्टम के पीछे व्यत्ती होता है सिस्टम के पीछे एक संदचना होती है अगर वो सिस्टम फेल किया है चाहे दिल्ली में या किसी काओं की गलियों में तो वहां कि सरकारें फेल कि सिस्टम का नाम इसे मत दीजिए तोकि यही वो सिस्टम बनाते है और आपको आखरी टिपनी करने दीजिए सर बस दस सेकेंड लूँगा आज जैहिन बोलने में भी वो खलूस नहीं आ रहा है जो आम दिलों में हुआ करता है मैं सिर्फ इत्मा आपको आपके माध्यूं से कहना चाहता हूँ मैंने एक शिकायत नहीं की सर किसी से दे किसे शिकायत करेंगा आहत हूँ जगाना चाहता हूँ स्वाइं को भी आपको भी क्योंकि अगर गंगा में तैरती लाशे सर जिंदगी में डिगनिटी चाहिए मौत में उससे बड़ी डिगनिटी चाहिए हमने अंडिगनिफाइड डेट को विटनिस किया है और अगर हमने इसको दुरुस्त नहीं किया सर आने वाली सदिया माफ नहीं करेगी आप बड़े बड़े इस्ताहर सप वाओ अख़बारों के चार पन्ने रंग दो फलाना थैंक्यू फलाना सर इतिहास को थैंक्यू कहने का मौका मिलना चाहिए जैहिं सर अगर मेरी बात से फिर भी किसी को कस्ट पहुचाओ मैं उन्हीं लाखों लोगों की जन्दवाद डेट बाडी के विहाब पर आपसे मावी मानता हूँ जैहिं